Hello guys and welcome back to the channel everyone आज हम लोग continue करने जा रहे है अपना Minecraft survival series जहां पर मैं village build कर रहा हूँ and in the last video we built structures of villager converter farm और हम ने दर में गहते हैं जहां पर मैंने blaze rikarti जो कर दी थी बट उसके बाद क्या हुआ देखना हो तो previous video को देख लेना और आज हम लोग build करने वाले है जो के काउस के लिए होगा and before that 3 per exploded on my back चलो, let's build this मैं यहां पर एक एक side में एक block और increase कर रहा हूँ अपने build का because symmetrical रहना अचाहिए and symmetry build करने में easy होता है so let's build this thing so guys pillars are all done now और अभी हम build करने वाले है इसकी walls so let's build up this walls यहां पर windows भी create करने वाला हो कुछ-कुछ जगा पे कुछ-कुछ जगा पे plain walls रहेगी because of course windows only plain walls पे अचही लगती है ना की corners पे so corners वाली सब plain ही रहेगी और बाकी सब windows हाएंगे बीच में so let's build this thing so we all start in place kuchh valve कांवा की रहेगा just a few old wall और भी रहेगा जोकि मैं complete कर दूँगा but before that let's complete our windows windows के लिए मैं इस्यादा कुछ-कुछ पंची नहीं कर रहा हूँ just windows के लिए मैं यह यह बहुत अच्छा जाता है पहली तिंग और सेकेंडली यह बान है अनिमल पर नहीं है तो बुड़न थीम के साथ से बहुत अच्छा जाएगा नहीं बिल्ट इस थिंग बट बिफोर लेट कंप्लेट और वाल यह बाकी रह गया तो यहां पर कुछ ना बाकी रह गया था यहां मैं कंप्लेट कर रहा हूं और यहां पर कुछ फेंस रह गया थे च्छो कि मैं रिमूब कर रहा हूं यह एक ब्लॉक निचे रहेगा ताकि कुछ depth create हो सके कुछ अलग दिख सके यह चीज और मैं यहाँ पर कोई states का यूजने कर रहा हूँ only slaps का यूज कर रहा हूँ because एक upward slope सा दिके and now let's build the main roof structure और गाइस मैंने main roof structures के लिए एक rounded roof यूज कर किया है ना की एक point ही roof जो क्योंकि मुझे जादा height नहीं चाहीती इस चीज की because height का कोई मतलब है ने so I opted for rounded roof as you can see in the frame now let's build this thing so guys roof is done now it's time for decoration outside decoration और मैं आपर बिल्ड कर रहा हूँ अपना entrance जो की dark oak slaps dark oak slab of trees से बिल्ड कर रहा हूँ and it is looking pretty good in my opinion मैंने कुछ changes कर दिये slaps को upward zone लगा ता भी सीधा लगा दिया and it is looking pretty good in my opinion और मैं अभी यहां पर जो बीच में sections बचेंगे वहां पर मैं कुछ ऐसा arch सा create करने वाला हूँ जिसे बहुत अच्छा दिखेगा and breeding थोड़ी full दिखेगी and let's do this on all the sides कि बच्छा बीचा शिभा जेड़ी चाल दिन साई एला हो ismem constitutional और मैं हूँ झाज़ी झाल हो श्या क। जो अगैज़ आफ दो इंदे टैमलप्स आइक गोची वायग विवीड दीक तर दीक पर दीक्ट साइब में पर रूप वी कम्रेट कर दीये कुछ लैंटन्स लाके लगा दिये ताकि अंदर फोड़ी लाइट है मॉप स्पोन ना हो सके और गाइस बाइस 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 अपना बिल्ड कुछ ऐसा दिख रहा है कर अवा दिख वॉस वाल को एक ब्लग करने की जरुते है विकाव इस ना विजबल कुछ एक एक बाइस हादि कराया उस तरफ बट सिंस आर्यालाइज इट मैंने कुछ राइस के बाद इस होस को फाइनली टेम कर दिया देर यूगो और जल्दी से उपर सैडल डालके वी आफ फोर राइट मैं इस होस की दो चीज टेस्ट किये एक तो जंप और दूसरा बट स्पीड इन बोथ वेस्ट इस वाइट गूड आप लुकि अट लुकि अट लुकि अट यूज पॉस मिल गये जो कि अच्छा जंप लिकर सकता है अरूंट तो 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 प्री ब्लोक्स आगेस अट यूड रुड रुनर ओल्स तो इस व्डट रुड रुड कहीं चाहना सके and by skipping through the night I crafted some dark oak fence और यह fence gate ताकि मैं यहां पर fence gate से इसको cover कर सको and dark oak fence से अंदर मैं cover करना चाहता हूँ so let's I did this quickly और मैंने यहां पर ओक fence लगा है जिसको रिमो करके dark oak कर रहा हूँ because एक theme चलिए यहां पर इस build में तक कि dark oak के सारे fence यूज़ोंगे so I want to keep that theme going so मैं यहां पर dark oak के fence लगा दिया है and we are done with the ban, interior, exterior, lighting, sabkuch done and I have a pet horse and this is quite an upgrade to our village guys and by this I want to sign off from this video and see you in the next video soon or next video में quite an adventure होने बाला I am telling you guys so keep tuned and subscribe to the channel to watch more